तो गाइस जैसे ही आप डेवलपर ऑप्शन इनेबल करते हैं तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है जिसका नाम रहता है MultiProcess Webview. देखिए मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ, MultiProcess Webview. तो इसको इनेबल या डिसेबल करने से क्या होता है, तो इसके लिए हम सबसे पहले जान लेते हैं कि ये कहाँ पर हमें मिलेगा। इसके लिए आपको सेटिंग में जाना है। आप जैसे ही सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग। इस पर आप क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सॉरी एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नीचे डेवलपर ऑप्शन। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमसे एक कैप्चा लेता है, कैप्चा को हम फिल करते हैं। कैप्चा डालने के बाद आपको यहाँ पर यूज़ पर क्लिक कर देना है। यूज़ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे एक ऑप्शन मांगेगा, देख, देखने को मिलता है MultiProcess Webview. इसको इनेबल या डिसेबल करने से क्या होता है, इसको आप अगर इनेबल कर देंगे तो ये क्या जो आपका वेब व्यू है, जो आप लिंक पर क्लिक करते हैं तो आपका मल्टी हो, मतलब एक से ज़्यादा आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप डिसेबल रखते हैं तो आप कोई एक ही ब्राउज़र यूज़ कर सकते हैं, या तो फिर आपका क्रोम ब्राउज़र हुआ या तो फिर जो भी आप ब्राउज़र यूज़ करते हैं। तो हम इसको डिसेबल कर देते हैं। तो चलिए उम्मीद है कि समझ गए होंगे।